Hello friends, welcome to MeraSyllabus। आज की वीडियो में हम जो अपना जीके का लेक्चर कंटिन्यू कर रहे हैं उसमें मैं आज आप लोगों के लिए लेके आया हूँ Languages in India, कि भारत देश में क्या-क्या भाषाएं हैं, हम उनके बारे में डिटेल से पढ़ें। तो चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन है, how many officially recognised languages in India has since 1992। तो ये कहता है कि सन उन्नीस सौ बानवे के बाद अब तक भारत में जो ऑफिशियली, अ, Languages हैं वो कितनी हैं। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, 22, कि अभी तक कितनी भाषाएं बोली जाती हैं, 22 भाषाएं बोली जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which language is recognised as a subsidiary official language and used for official purpose along with Hindi. इसका क्या मतलब हुआ कि जो हमारी हिंदी लैंग्वेज है जो हम ऑफिशियली यूज करते हैं उसके साथ में कौन सी एक सब्सिडरी भाषा है जो हम यूज कर रहे हैं, किस काम के लिए, ऑफिस पर्पस के लिए। तो वो सेकंड भाषा क्या हो जाएगी दोस्तों, वो सेकंड हो जाएगी इंग्लिश। कि हम हिंदी तो यूज़ करते ही हैं, उसके साथ में जो यूज़ कर रहे हैं ऑफिशियली वो हम क्या कर रहे हैं कि इंग्लिश भी यूज़ कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many dialects India has. तो, अ, बच्चों डायलेक्ट का मतलब क्या होता है, डायलेक्ट का मतलब होता है उपभाषा। क्या होता है, उपभाषा, कि जो हम अपने, आ, मान लो लोकल में जो भाषा यूज़ करते हैं, तो ऐसे करके भारत में टोटल कितनी उपभाषाएं हैं, तो वो कितनी है, अराउंड 2000 भाषाएं जो है भारत में बोली जाती है। अगला क्वेश्चन है, in which script Hindi is written. तो इसका क्या मतलब हुआ कि जो हमारी हिंदी भाषा है वो किस स्क्रिप्ट में लिखी हुई है, तो वो किस में लिखी हुई है, ये ऑलमोस्ट सभी को पता है कि वो देवनागरी भाषा में लिखी हुई है, देवनागरी स्क्रिप्ट में लिखी हुई है। नेक्स्ट है, which language are written in Perso Arabic script. तो जैसे मैंने अभी लास्ट क्वेश्चन में बताया कि जो हमारी हिंदी है वो किस में लिखी हुई है, वो तो हमारी लिखी हुई है देवनागरी में, ठीक है। तो इसने पूछा कि जो परसो अरेबिक स्क्रिप्ट है उसमें कौन-कौन सी भाषाएं आती हैं, तो उसमें हमारी तीन भाषाएं हैं, कौन सी हो गई, एक उर्दू हो गई, सिंधी हो गई और एक कश्मीरी जो कश्मीर में बोली जाती है। तो ये तीन भाषाएं किस में है, ये तीन भाषाएं लिखी गई है परसो अरेबिक स्क्रिप्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which script Punjabi is written. तो अब हमने हिंदी का देख लिया, उसके बाद हमने जो कश्मीरी है, उर्दू है और सिंधी है उसका भी पता लग गया। तो अब इसने पूछा कि जो पंजाबी लैंग्वेज है वो उसकी स्क्रिप्ट क्या है, तो उसकी स्क्रिप्ट क्या हो जाएगी, गुरुमुखी। क्या हो जाएगी, गुरुमुखी। नेक्स्ट है, नेम द द्रविडियन Languages. तो बच्चों इसका जो है ये जो है द्रविडियन लैंग्वेज होती है उसमें कौन कौन सी है उनके हमें नाम बताना है। तो जो तेलुगु है वो, एक तमिल, कन्नड़ा, ये मलयालम है दोस्तों, एंड तुलु। तो ये जो भाषाएं हैं ये किस भाषा में लिखी ये है, ये द्रविडियन लैंग्वेज बोली जाती है, ठीक है, ये द्रविडियन लैंग्वेज है। Which language do not belong to Indo Aryan group. तो जो द्रविडियन लैंग्वेज है, जो अभी हमने पीछे तीन या चार जो द्रविडियन लैंग्वेज पढ़ी हैं, वो है वो आर्यन ग्रुप का हिस्सा नहीं है, इंडो आर्यन ग्रुप का हिस्सा नहीं है। जो दो द्रविडियन लैंग्वेज के अंदर जो भी भाषाएं आती हैं वो इंडो आर्यन ग्रुप का हिस्सा नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है among all Dravidian languages which is largest spoken language. तो बच्चों हमने लास्ट क्वेश्चन में पढ़ा था कि जो द्रविडियन लैंग्वेज है वो कौन कौन सी हैं, तो उसमें मलयालम थी, तेलुगु थी, तुलु थी और जो भी भाषाएं थी उसमें से जो तेलुगु भाषा है वो सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which schedule introduce in Indian constitution to indicate all the officially recognised language. तो ये जो हमारे भारत का संविधान है उसमें एक स्केड्यूल जारी किया गया था जिसके अंदर जो भी हमारी ऑफिशियल भाषाएं हैं वो आती हैं। तो वो कौन सा स्केड्यूल था? वो था आठवां स्केड्यूल था बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है in Dravidian family which is the oldest and purest language. तो अभी हमने लास्ट क्वेश्चंस में देखे थे द्रविडियन फैमिली देखी थी, उसके अंदर कौन कौन सी लैंग्वेज आती है वो पढ़ी थी। उसके बाद हमने पढ़ी थी कि जो द्रविडियन लैंग्वेज है उसमें से सबसे ज़्यादा कौन सी बोली जाती है, तो सबसे ज़्यादा थी तेलुगु। अब इसने पूछा कि इनमें से सबसे पुरानी और प्योरेस्ट लैंग्वेज कौन सी है, तो वो कौन सी है? तमिल हो जाएगी। ये आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है name the classical language of India. तो ये आप सभी लोगों को पता होगा अच्छे से आई थिंक कि जो हमारी क्लासिकल लैंग्वेज है वो संस्कृत भाषा है। अभी कुछ एयरपोर्ट पे जो संस्कृत भाषा में अनुवाद है वो स्टार्ट भी कर दिया गया है वापस से। जो वाराणसी का है वहाँ पे जो अब अनाउंसमेंट होती है वो किस भाषा में होती है? संस्कृत भाषा में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है write the official language of West Bengal. तो बच्चों ये आपको पता है कि जो वेस्ट बंगाल है वहाँ कौन सी भाषा बोली जाती है? वहाँ बंगाली भाषा बोली जाती है। और वहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज भी कौन सी है? ऑफिशियल लैंग्वेज भी क्या है? बंगाली। अगला क्वेश्चन है name the oldest language of the world. कि जो संसार की जो सबसे पुरानी भाषा है वो कौन सी है? वो हमारी संस्कृत भाषा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है name the oldest book written in the Sanskrit. तो इसने ये क्या पूछा कि जो सबसे पुरानी भाषा तो क्या है, जो वर्ल्ड की है वो संस्कृत है, और इसमें से जो बुक का नाम बताओ जो सबसे पुरानी बुक लिखी गई है किस भाषा में? संस्कृत भाषा में। तो वो कौन सी बुक लिखी गई है? वो हमारे चार वेदों में से जो ऋग्वेद है वो संस्कृत लैंग्वेज में है और सबसे पुराना लिखा हुआ वेद। अगला क्वेश्चन है name the languages which are written from right to left. तो बच्चों देखो आप लोगों को पता होगा कि जो india में जितनी भी लैंग्वेज है वो कहाँ से लिखी जाती हैं, वो हम लेफ्ट से स्टार्ट करते हैं और राइट की तरफ बढ़ते हैं। लेकिन कुछ भाषाएं ऐसी है जैसे एक उर्दू हो गई, कश्मीरी हो गई, सिंधी हो गई। तो ये भी आपने पहले पढ़ा था, इसके ऊपर एक क्वेश्चन आया था और इसी के ऊपर ये एक जो है ये परसों उसमें अरेबिक स्क्रिप्ट में लिखी जाती है। प्लस जो लिखी जाती है ये कहाँ से लिखी जाती है, लेफ्ट से राइट लिखी जाती है। ये आप लोगों को याद रखना है। जितनी भी भाषाएं बाकी हैं हमारी वो हम लेफ्ट टू राइट लिखते हैं, लेकिन ये जो तीन भाषाएं हैं वो कहाँ लिखी जाती हैं, राइट टू लेफ्ट लिखी जाती है। नेक्स्ट है बच्चों, ये है डू you know का एक आपकी ब्रेन एक्सरसाइज के लिए है कि people of world speak more than six thousand distinct languages which are grouped under eleven languages family. तो ये जैसे मैंने क्या पढ़ाया था कि जो हमारा भारत है उसमें जो Dialects हैं वो ऑलमोस्ट कितने हैं, दो हज़ार के करीब हैं। ऐसे ही अगर हम पूरे वर्ल्ड की बात करें तो उसमें जो टोटल डायलेक्ट हो गए, उपभाषाएं हो गई, वो कितनी हो गई, छः हज़ार डिस्टिंक्ट लैंग्वेज हैं। और उन छः हज़ार को कितने भाषाओं के ग्रुप में रखा गया है, ग्यारह भाषाओं के ग्रुप में रखा गया है। और ये हमारा लास्ट है बच्चों, जो हमारी india की, भारत की 22 ऑफिशियल लैंग्वेज हैं वो कौन-कौन सी हैं ये आप लोगों के सामने है। तो ये आप लोगों को याद रखनी है क्योंकि ये हमारी जो 22 ऑफिशियल लैंग्वेज हैं वो हैं। तो आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में कुछ नए आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए बाय, थैंक यू।